कि अलो एंड नमस्कार माई डियर फ्रेंड्स मैं आपका सिभी ऐसी दोस्त संजे परमार मेरे इस चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं तो यहां पे टेबुलेशन क्लास 12 का जो मार्ग्स है उसको टेबुलेशन करने का सरक्यूर आजुका है उसका वीडियोपी मैं अपरोड कर चुका हूं आपने देखी लिया होगा अब देखे यहाँ पर है format यह format मैंने दिया है आपको एक subject के उपस है तो subject के according यहाँ पर आपको फिर अलग-अलग subject के copy करके बनाने पड़ेंगे उसके वाद उसको consolidate करना पड़ेगा तो चली देख लेता है कि इसमें कौन-कौन से parameter है कौन-कौन से element है और कैसे calculate होगा तो यहाँ पर मेरे पास Excel seat है और पहले यह assessment and components देख लेते हैं देखिए सबसे पहले क्या है जो है हमारे इस प्रकार से आएंगे class 10 30% class 11 30% class 12 40% तो यहाँ पर class 10 का जो लेना है हमें तो class 10 के marks हम वहाँ से लेकर के आएंगे जो आपका class 10 का result होगा देखे यहाँ पर लिखा है उसी सबसे कि competition of class 10 theory marks मार्क अप्टेन बाइब स्टुदेंस इन बेस्टरी परफॉर्मिंग सब्जेक्स आउट में पर इसका भी मैंने फॉर्मिला पिछले एक वीडियो में बताया था class 10 का जो रिचल बनाया था उसमें तो उसमें जो फॉर्मिला है वह आप देख करके कर सकते हैं अगर आपको आपको प्रिपर कर दिया है यहां पर आपको पच्छी स्टुडन का यह जो डिटा है वह आप इसमें प्रोसेस कर पाएंगे तो इतना मैंने यहां पर लिया हुआ है तो चलिए सबसे पहरे देखते हैं यहां पर सब्जेक्ट वन तो यह मान देखे कि आपका सब्जेक्ट आप अपने रेकॉर्ड के इसमार्स डाल दीजेगा अब यहां पर अब तो यहां पर आपको डालना है इकौल टू अबरेज तो यह जो आपको यहां पर मिल जाएगा तो यह आपका अवरेज आया है अब आब आउट अउट अप 70 निकालना है तो आउट अफ 50 आप कैसे निकालेगे तो आउटप 70 निकालने के लिए हम सिद्धा क्यालकुलेशन करेंगे कि 100 में से 95 है तो 70 में से कितने है तो 70 इंटू 95 डिवाइड बाई 100 तो यह फ्रमिला य यहां पर आ जाएंगे तो यह 66.5 आया है तो इसको राउंड कर लिए आप राउंड कर सकते हैं ताकि वह राउंड फिगर में आ गये तो यहां पर 67 आ गये अब 30% करने के लिए हमें यह इंटू 0.3 करना पड़े ताकि 30% का मदब 0.3 होता है तो यह आ गया है 20 तो इसको कर सकते हैं तो इसको करके ले लेंगे यहां पर भी अगर राउंड की जरूर था तो आप राउंड कर सकता है तो यह करने के सैमिरलेक्लास 11 का तो डायरेक्स 70 में से आप पर भी राउंड आप अपलाई कर सकते हैं करके उसके बाद है प्रिबॉड वन में मालेजें कि किसी मेंचे का 65 है इनका 63 है इनका 62 है प्रिबॉड अब निकलेंगे यहां पर इस तरीके से निकल जाएगा कि इसारे मार्ग सेवंटी में से ही है तो यह आप आप 40% of pre-board average तो 40% के लिए same वही अपलाई करेंगे ये इन्टू 0.4 यहाँ पर इतने marks आगया है 25.3 based of pre-board तो आप based कैसे निकालेंगे तो based हम इन तीनों में से निकालना है तो सिधा max formula आप अपलाई कर लेंगे max और ये तो ये based आगया 65 65 इसी प्रकार से यहाँ पर इसका 40% इसका 40% है 0.4 इस प्रकार से आजाएगा 0.4 मैंने यूज किया अब टोटल अब यहाँ पर टोटल करतेंगे 70 में से तो टोटल के लिए पहले average वाला लेते हैं तो टोटल में पहले ये आएगा plus second ये आएगा और plus third ये आएगा तो ये average वाला है same उसी प्रकार से हम यहाँ पर करेंगे based equal to ये आएगा उसके बाद ये आएगा plus उसके बाद based वाला है ये आएगा तो इस प्रकार से यहाँ पर आपको मार्चम थोड़ा variation देखने को मिलेगा तो इस हिसाब से जो भी बेस्ट आप कर सकते हैं तो ये मैंने सिप एक सब्जेक का लिया है अब हंडेड वाला जो फॉर्मुला है वह अगर आपको अप्लाई करना है तो यहाँ पर साइड में कर सकता है तो वह एड करके आप साइड में कर सकता है तो इस प्रकार से सारे सब्जेक कर सकता है अलग अलग तरीके से यहाँ पर दूसरा कॉपी कर लेगी इसी सीट को जैसे शीट को हम कॉपी करेंगे और जब कॉपी हो जाए तो आप दुसरा सब्जेक के मार्स यहां डाल के प्रोसेस कर लिए तो इसी प्रकार से सारे सब्जेक के प्रोसेस कर लिए उसके पास हम कंसॉलिडेटर बनाएंगे जो मैं आपको एक और वीडियो बना करके एक्स्रेंट कर दूंगा कि यहाँ पर आशा रखता हूं कि आपको यह समझ में आया होगा मैंने एक ही सब्जेक एक्जमपल के तौर पर फिजिक्स लिया है ताकि यहां पर हर सब्जेक मार्स अलग अलग आएंगे तो उसके हिसाब से आपको प्रोसेस ना तो चलिए यह सीट आपको काम में आएगा डिस्क्रिप कि वो भी इसका यूज कर सके चलिए मिलते अगले वीडियों में तिल देन टाटा बाइबाइब